कि आज रेखा हरी सब्जी अपने गार्डेन का यहां के खुद जो आनर है वह खुद आ गई है कि में अपदेट करता चलूं को करन आनर भी है पूरी तरह से स्वस्त हो चुकी है तो गारी जासा करते हैं काब भी पूरी तरह से स्वस्त और मस्त होंगे अब यहां दोpatले जो आई हम हलकी हलकी सी ड्रेजलिंग हो रही है तो गैस जब हम यहाँ पहुंचे तो मौसम काफी खुशनुमा था लेकिन अभी जब देखा तो बारिस होना स्टार्ट हो गई अभी भी बारिस हलकी हलकी सी हो रही है हलाकि मैं बाहर आ चुका हूँ इसमें साम के चार बज गए हैं तो गाइस जिन पौधों को मैं पिछली वार दिखाया था वो पूरी तरह से अपने इसमें सुरूर में हैं अठखेलियां खेल रहे हैं देखिए यहाँ पे आ गए हैं उस पे आप जरूर कमेंट करके बताइएगा तो उसके बारे में मैं आपसे अगले वीडियो में चर्चा करूँगा कि मैं यहाँ और क्या करना चाहता हूँ अलग गाइस यहाँ पे मेरा जो मकान जो बना हुआ है वो तो काफी ठीक ठाक इस्तिती में है लेकिन मैं भी सोचता हूँ कि जब नेचर के साथ है तो कुछ हैसा नेचरल किया जाए कि वो पूरी तरह से फीलिंग आए कि नहीं हम नेचर के साथ जी रहें अपनी परमपराओं को थोड़ा से मेंटेन किया जाए तो गाइस यहां पर नन्नु पूरी तरह से सरारत करते हुए और एक चीटे को अपने बॉटल में पकड़ने की कोशिस कर रही है ननु क्या कर रहे हो मैं चीला को पकड़ने हूँ किसको पकड़ रहे हो चीटा को इधर देख के बताओ किसके पकड़ रहे है बतादो तो नन्नु अपनी बच्पन की हरकतों से बाज नहीं आ रही है एक चीटे को बॉटल में पकड़ने की कोशिश कर रहे है यहां कि भारी सो रही आपको भी दीख रहा होगा पानी भी है यहां पे तो नन्नु छोड़ दूसको जाने दो छोड़ो गए है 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 मेरी तब यह अच्छी है और मैं मैं पेल पास खरी हूँ और मैं सब चप्पे हूँ वे चीटा पकड़ लाइती तभी चीटा बहाँ गया था तो गाईस इस अच्छे से मौसम में नन्हु ने भी बता दिया कि उसकी तवियत काफी अच्छी हो चुकी है है लाकि उसको पूरी तरह से नहीं पता है को पूरी तरह से नहीं ठीक हुई लेकिन वाई जो लगभग मान के चले कि 80-85 परशन था ठीक हो चुका है दवा अभी भी खा रही है लगभग एक से दो दिन डॉक्षाम ने बोला था कि वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी झाल पूरी मौसम खराब होने की वज़त से यहां की हिसाथ मौसम बहुत ही सुहाओना है अब रहा होगा normananda अब प्रवण खराइव रहे हैं हम बनाते हैं इसको खाते हैं तो हम लोग ले रहे हैं चाय और पापर का पुरा पुरा आनन तो आप भी पीजिये चाहे और पापड करिए मज़े लेकिन आप से हम कनेक्ट हो गए इस बात के हमें बहुत ज्यादा खुशी है तो गाइज अंधेरा काफी हो चुका है लेकिन हरी हरी सब्जियां काफी तोड़ी जा चुकी है आज रेखा हरी सब्जियां अपने गार्डेन का यहां के खुद जो आनर है वो खुद आ गई है तो आज हम लोग घरी सब्जियां क्खिलाके ही रहेंगी तो दिखाए कि इतना तोड़ा रेखा अपने अब देव सारी हरी सब्जयां हो गई हम लोगों के पास और तुरन्ट अरगेनिक यह मेरी ताजी ताजी सब्जयां थो आप रहे तो गाइस सब्जी और सलाव दोनों रेडी हो गया है, हलाकि हम लोगों को बैठने के लिए यहाँ पे टेबल के अभी कोई विवस्था नहीं, तो चलते हैं हम लोग अपने जो टीक के पोधे हैं, उनके पत्ते तोड़ के लाते हैं, और उनको बिछाते हैं, और साथ ही साथ ह खाना खाते हैं, बैट जो बैट इसी बैठो, बैट जो बैठो, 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 यो पीछे आजाओ, तो भई हम दोनों ब्लॉगर बैठेंगे, आपके साथ, नन्नू भी बगल में है, नन्नू, कुछ कहना चाहते हो, आप आडियन से क्या करने जा रहे हो, मैं खाना खाने किस पे बैठे हो, क्या लगा है, नेके में पत्ती लगाया हो, तो गाइज रहे है, मेरे शाथ, हम लोग करते हैं, हरी हरी शबजियों के साथ, भोजन, और साथ ही साथ, जो ताजा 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 अपनी ककड़ियां तोर के लाए थे, और गैनिक वाली उन से करेंगे, हम लो बोद दिन से सोच रहे थे, अपना डिनर सेयर करें, तो आज मौका मी ले गया, तो आईए मेरे साथ करते हैं, हम लोग, प्यारा एकड़म हरा भरा डिनर, जो खाना खाक कैसे लग रहा है, जो बहुत ही लजीज, बहुत ही सुन्दर, बहुत ही सांदार, तो गाइज मैं कर लेता हूं अपने खाने को फिनिस, तो रहेगा मेरे साथ, करते हैं वीडियो समाप, जय हिन बंदे मातरम, जय गंगे महिया,